आइए जानते हैं आज की कुछ अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। संजय सिंह की रिहाई से बढ़ गई आपकी उम्मीदें। पानी मांगो और बस एक बात लोगों को बताते रहो, पीएम मोदी ने बिहार में सेट कर दिया एजेंडा। ताइवान में भूकंप ने मचाया तांडव, ढह गई गगनचुंबी इमारतें। मुख्तार अंसारी की मौत के मामले में नया मोड़, जेल अधिकारी तलब। रामायण के राम करोड़ों के मालिक, पत्नी भी नहीं पीछे। चीन के साथ जैसे को तैसा, सीएम हेमंत बोले हम भी बदल दे तिब्बत के साठ इलाकों के नाम। नाइट क्लब में आग लगने से उनतीस लोगों की मौत, आठ लोगों को हिरासत में लिया गया। एक्ट्रेस मोहिना कुमारी के घर गूंजी किलकारी। तब्बू, करीना कपूर और कृति सनोन की फिल्म निकली आगे। और लखनऊ सुपर जायंट्स ने बेंगलुरु को हराया। राज्यसभा सांसद संजय सिंह को जमानत मिलने के बाद आम आदमी पार्टी को लोकसभा चुनाव के दौरान एक तरह से संजीवनी मिली है। आपके राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल, पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, पूर्व मंत्री सत्येंद्र जैन यानी पार्टी की टॉप लीडरशिप जेल में और ऐसे में लोकसभा चुनाव अभियान के दौरान पार्टी को दिक्कतों का भी सामना करना पड़ रहा है। लेकिन अब बुधवार यानी आज संजय सिंह जमानत पर बाहर आ जाएँगे और उसके बाद चुनावी कैंपेन समेत संगठन की बड़ी जिम्मेदारी उन पर होगी। वहीं आम आदमी पार्टी के नेताओं, मंत्रियों और विधायकों ने यह स्पष्ट कर दिया है कि पार्टी के फेस अरविंद केजरीवाल ही रहेंगे, बेशक वह जेल में है, पार्टी उनके नाम पर ही चुनाव लड़ेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को बिहार में भाजपा कार्यकर्ताओं से आह्वान किया है कि वे युवा मतदाताओं को जागरूक करें कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के सत्ता में आने के बाद ही राज्य को जंगल राज से बाहर निकाला जा सका। लोकसभा चुनाव से पहले नमो ऐप के माध्यम से बूथ स्तर के कार्यकर्ताओं के साथ संवाद के दौरान मोदी ने इस बात के प्रचार की आवश्यकता पर भी जोर दिया कि बिहार में तीन करोड़ पचास लाख गरीब लोग भाजपा नीत केंद्र सरकार के 10 वर्षों के शासन के दौरान गरीबी से बाहर आए हैं। इसके अलावा 9 करोड़ लोग मुफ्त राशन योजना से लाभान्वित होंगे और लगभग 3 करोड़ महिलाओं को उज्ज्वला योजना के माध्यम से मुफ्त रसोई गैस कनेक्शन दिया गया है। लोगों को इन चीजों के बारे में बार-बार बताया जाए। कुल मिलाकर पीएम मोदी ने बीजेपी नेताओं और कार्यकर्ताओं को नए वोटरों के बीच जंगल राज के एजेंडे को लेकर जाने की सलाह दी।
ताइवान आज बुधवार 3 अप्रैल को भूकंप के जोरदार झटकों से हिल उठा है। रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 7.5 मापी गई है। इतने जोरदार झटकों की वजह से ताइवान के कई शहरों में इमारतें धाराशाही हो गई हैं। देश के कई इलाकों में पहाड़ों पर भूस्खलन की घटनाएँ भी देखने को मिली है। पिछले 25 सालों में आया ये अब तक का सबसे जबरदस्त भूकंप है। आखिरी बार इतना भयंकर भूकंप 1999 में आया था, जिसमें 2500 से ज्यादा लोगों ने जान गंवाई थी, जबकि 1300 घायल हुए थे। भूकंप के झटकों के बाद अट्ठासी हजार घरों की बिजली गुल हो गई है। ताइवान में आए भूकंप की वजह से सबसे ज्यादा तबाही हुआलियन शहर में हुई है, जहां झटकों का केंद्र भी रहा है। इस द्वीपीय देश में मची तबाही की वजह से बिजली और इंटरनेट सेवाएं बंद हो गई है। ट्रेन सर्विस को भी सस्पेंड कर दिया गया है। भूकंप के झटकों के बाद ताइवान के अलावा जापान और फिलीपींस में भी सुनामी का अलर्ट जारी कर दिया गया है। बाहुबली मुख्तार अंसारी की बांदा जेल में हुई मौत के मामले में नया मोड़ आ गया है। मामले में बाराबंकी की अदालत ने बांदा जेल के अधिकारी को तलब कर दिया है। अब जेल अधिकारी कोर्ट को यह बताएँगे कि जुडिशियल कस्टडी में मुख्तार अंसारी की मौत कैसे हुई। दरअसल मुख्तार अंसारी के वकील रणधीर सिंह सुमन की ओर से बाराबंकी की कोर्ट में वाद दाखिल करने को लेकर अपील की गई थी, जिस पर सरकार बनाम डॉक्टर अलका राय चर्चित फर्जी एम्बुलेंस की पेशी के दौरान मंगलवार को कोर्ट में पेशी हुई। पेशी के दौरान वकील रणधीर सिंह ने कोर्ट से मुख्तार अंसारी की मौत की वजह जानने के लिए जेल अधिकारियों को तलब करने की मांग की। Barabanki MP MLA court ACJM 19 Bipin Yadav ने मुख्तार की मृत्यु की खबर देने वाले बांदा जेल अधिकारी को तलब किया है। वकील रणधीर सिंह ने बताया है कि बांदा जेल के अधिकारियों को कोर्ट ने 6 अप्रैल को तलब किया है, जिसमें वो बताएँगे कि न्यायिक हिरासत में मुख्तार अंसारी की मौत कैसे हुई। रामायण के राम अरुण गोविल ने मंगलवार को भाजपा प्रत्याशी के रूप में अपना नामांकन दाखिल कर दिया। इस दौरान उनका पर्चा दाखिल कराने यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य भी पहुँचे। अरुण गोविल बाबा साहब की प्रतिमा पर माल्यार्पण के बाद केशव मौर्य और भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ कलेक्ट्रेट पहुँचे। कलेक्ट्रेट में डीएम एवं निर्वाचन अधिकारी दीपक मीना, सिटी मजिस्ट्रेट एवं सहायक निर्वाचन अधिकारी अनिल कुमार श्रीवास्तव के समक्ष नामांकन दाखिल किया। उनकी ओर से दो सेट में नामांकन दाखिल किए गए हैं। एक सेट में महिला आयोग के सदस्य राखी त्यागी और दूसरे सेट में भाजपा के पूर्व महानगर अध्यक्ष डॉक्टर चरण सिंह लिसाड़ी को प्रस्तावक बनाया गया है। अरुण गोविल ने नामांकन पत्र के साथ हलफनामा भी दाखिल किया है। इसमें उनकी और पत्नी की पूरी संपत्ति का ब्यौरा दिया गया है। इस ब्यौरे के अनुसार अरुण गोविल के पास करोड़ों का plot, flat, Mercedes car, bank में भी एक करोड़ से ज्यादा कैश और लाखों का सोना है।
अरुणाचल प्रदेश में चीनी कार्रवाई पर असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने कुछ सुझाव दिए हैं। उनका कहना है कि अगर चीन अरुणाचल प्रदेश में 30 शहरों का नाम बदल रहा है तो हमें भी इसका उसी तरह जवाब देना चाहिए। सीएम शर्मा ने सुझाव दिया है कि जैसे को तैसा जवाब देना चाहिए और हमें 60 तिब्बती क्षेत्रों का नामकरण कर देना चाहिए। असम सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा ने कहा, मेरा अनुरोध है कि हमें चीन के तिब्बत में 60 क्षेत्रों को नाम देना चाहिए। ये हमेशा जैसे का तैसा होना चाहिए। उन्होंने कहा, मैं इस पर ज्यादा कुछ बोलना नहीं चाहता क्योंकि यह भारत सरकार का नीतिगत फैसला है, लेकिन अगर उन्होंने 30 नाम बदले हैं तो हमें 60 बदलने चाहिए। एक नाइट क्लब में आग लगने की वजह से कई लोगों की मौत हो गई है। घटना में घायलों को इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया है। आग लगने के बाद क्लब प्रबंधकों समेत कई लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया। यह क्लब एक पॉश इलाके में मौजूद रेसिडेंशियल बिल्डिंग के बेसमेंट में स्थित है। सीएनएन की रिपोर्ट के मुताबिक घटना तुर्की की राजधानी इस्तांबुल की है। यहाँ की बेसिक टास्क डिस्ट्रिक्ट की एक रिहायशी बिल्डिंग के बेसमेंट में मस्करेड नाइट क्लब है। क्लब में निर्माण कार्य चल रहा था। 2 मार्च की दोपहर करीब 1 बजे क्लब में आग लग गई और वहां काम कर रहे लेबर आग की चपेट में आ गए, जिससे वो बुरी तरीके से झुलस गए। हादसे में 29 लोगों की मौत हो गई, वहीं 8 लोग घायल हुए। बधाई हो, घर में खुशियां आई है। उत्तराखंड सरकार में वर्तमान कैबिनेट मंत्री सतपाल महाराज की बहू टीवी एक्ट्रेस ये रिश्ता क्या कहलाता है से घर घर में खास पहचान बनाने वाली एक्ट्रेस मोहिना कुमारी ने घर में एक बार फिर खुशी दी है। साल 2022 में एक्ट्रेस मोहिना कुमारी पहली बार मां बनी थी। करीब 2 साल के बाद उन्होंने एक नए मेहमान को जन्म दिया है। इस खबर के बाद सतपाल महाराज के ही घर में नहीं बल्कि रीवा के राजघरानों के भाग्य भी जग गए हैं। एक्ट्रेस मोहिना कुमारी के घर फिर से बच्चे की किलकारी गूंजी है। हाल ही में उन्होंने दूसरे बच्चे को जन्म दिया है। बच्चे के जन्म के बाद एक्ट्रेस अपने पिता के साथ घर पहुंची, जहां एक्ट्रेस का जोरदार स्वागत हुआ। नया अकबर बीरबल, कबूल है, सिलसिला प्यार का और प्यार तूने क्या किया जैसे कई फेमस सीरियल्स में काम किया है, लेकिन उन्हें ये रिश्ता क्या कहलाता है में कीर्ति गोयंका सिंघानिया बनकर घर घर में पहचान बनाने वाली एक्ट्रेस मोहिना ने हाल ही में एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया है। मां और बेटी दोनों ही हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो चुकी है और घर पर परिवार में उनका जोरदार स्वागत भी हुआ। 29 मार्च को सिनेमा घरों में रिलीज तब्बू, करीना कपूर और कृति सेनन स्टारर फिल्म क्रू ने शुरुआत धमाकेदार की है। कम बजट में बनी इस फिल्म ने केवल 4 दिनों में ही अपने बजट से आगे की कमाई कर ली है। ये फिल्म है 3 एयर होस्टेस की, जिसकी लाइफ में तमाम मुश्किलें हैं और इससे बाहर आने के बारे में लगातार ये सोचती रहती है। इन तीनों को पिछले के महीनों से सैलरी नहीं मिली है क्योंकि एयरलाइंस का मालिक विजय वालिया देश छोड़कर फरार हो चुका है। इन्हें उम्मीद है कि इनकी लाइफ में एक ना एक दिन सब अच्छा होगा। आखिरकार इनके सामने वो चैलेंज आता है जिसे स्वीकार करना बहुत कठिन है, लेकिन इसमें एक फ़ायदा ये है कि इससे इनकी ज़िंदगी संवर सकती है।
खैर, कहानी तो एंटरटेन कर रही है लोगों को और अब ये जोरदार कमाई भी कर रही है। लखनऊ सुपर जायंट्स ने आईपीएल 2024 का अपना पहला ही मैच जीतने के बाद जबरदस्त अंदाज में वापसी की है। केएल राहुल की कप्तानी वाली इस टीम ने अपने अगले दोनों मैच जीत लिए। लखनऊ की इन दोनों ही जीत में सबसे ज्यादा चर्चा युवा तेज गेंदबाज मयंक यादव ने बटोरी है, जिनकी रफ्तार ने पहले पंजाब किंग्स और फिर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को चित कर दिया। लेकिन मयंक के अलावा एक और नए गेंदबाज ने बेंगलुरु के खिलाफ बिना कोई सनसनी फैलाए चुपके से अपना काम कर दिया। सिर्फ काम नहीं किया बल्कि कोच से किया वादा निभाया। एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम में मंगलवार 2 मार्च की शाम बेंगलुरु और लखनऊ की टक्कर हुई थी। इस मैच में लखनऊ ने पहले बैटिंग की और एक सौ इक्यासी रन का स्कोर खड़ा किया। अब चिन्ना स्वामी की पिच पर यह स्कोर ज्यादा बड़ा था नहीं और जिस तरह का आगाज इस सीजन में विराट कोहली ने किया था उससे तो यही लग रहा था कि उन्हें रोकना मुश्किल होगा, वो भी रन चेज में तो लखनऊ के लिए आफत साबित होंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।